नीतीश का Delhi प्लान, संकट में फंसी मोदी की कुर्सी। bjp विरोधी बड़े नेता से नीतीश ने मिलाया हाथ। 29 जून को Nitish Kumar करेंगे बड़ा फैसला, इंडिया की भी नजर। Nitish Kumar Delhi आ रहे हैं और नीतीश के Delhi प्लान को लेकर जो खबरें आ रही हैं उससे bjp में घबराहट दिखाई दे रही है। पहले से ही मोदी सरकार इस बार लोकसभा में कमजोर दिख रही है। नीतीश की बैसाखी पर टिकी हुई है और इस बैसाखी पर विपक्ष की भी निगाहें हैं। वहीं बिहार के सीएम और JDU चीफ Nitish Kumar के मन में क्या चल रहा है इसकी किसी को खबर नहीं है। ना तो JDU के नेताओं को है और ना ही JDU के साथ बिहार में सरकार चला रही bjp को। वैसे भी नीतीश के बारे में कहा जाता है कि उनके मन में क्या चल रहा है इसकी खबर उन्हें छोड़कर किसी को नहीं होती है। 29 जून को नीतीश Delhi आ रहे हैं। पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक बुलाई गई है और इस बैठक में जो फैसले होंगे उसके परिणाम महीने भर के अंदर ही दिखने लगे हैं। दरअसल Nitish Kumar की हाल ही में झारखंड के निर्दलीय विधायक सरयू राय से मुलाकात हुई। सरयू राय पहले bjp में थे, लेकिन 2019 में उन्होंने bjp छोड़ दी। राय ने झारखंड विधानसभा चुनाव में bjp के खिलाफ मोर्चा खोला था। खुद राज्य के सीएम रघुवर दास के खिलाफ चुनाव मैदान में उतरे और उन्हें हरा भी दिया। और अब सरयू राय और Nitish Kumar की मुलाकात के बाद दावा किया जा रहा है कि नीतीश इस मुलाकात से कोई बड़ा मंत्र लेकर आए हैं जिससे bjp को करारी चोट दी जा सके। वैसे नीतीश की रणनीति क्या है इसका खुलासा 29 जून से होने लगेगा। इस समय संसद का सत्र चल रहा है। वैसे तो ये विशेष सत्र है, सरकार की तरफ से किसी तरह के विधेयक इसमें पेश नहीं होंगे, लेकिन राष्ट्रपति के अभिभाषण पर वोटिंग जरूर होगी। लोकसभा स्पीकर के चुनाव में भले ही bjp वोटिंग से बच गई हो, क्योंकि परंपराओं के चलते इंडिया गठबंधन की तरफ से इसे लेकर कोई डिमांड नहीं की गई थी, लेकिन राष्ट्रपति के अभिभाषण में भी ऐसा ही होगा ये संभव नहीं दिख रहा है। और ऐसे में JDU के 12 सांसदों का समर्थन एनडीए और इंडिया दोनों के बीच में शक्ति संतुलन का काम करेगा और नीतीश को भी एहसास है। दावा किया जा रहा है कि Nitish Kumar ने JDU की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में Delhi में रखी तो इसके पीछे कई कारण हैं। पहला तो ये है कि विपक्षी दलों के साथ उनके रिश्ते में जो थोड़ी दूरियां आई थी उन्हें पाट लिया जाए, क्योंकि राजनीति में कब किसकी कहां जरूरत पड़ जाए इसे लेकर कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। और Nitish Kumar के तो पहले से ही इंडिया गठबंधन में शामिल हर दल के साथ अच्छे रिश्ते रहे हैं। इसके अलावा नीतीश की नजर बिहार के विशेष राज्य के दर्जे पर भी है और इसके लिए वो मोदी सरकार से सीधे बातचीत भी करने के लिए Delhi आ रहे हैं। और दावा किया जा रहा है कि इस बार नीतीश आर पार के मूड में हैं। मोदी सरकार की तरफ से साफ संकेत हैं कि जैसा चल रहा है वैसा ही चलेगा, कुछ भी नहीं बदलेगा। ऐसे में JDU की मांग मोदी सरकार मानेगी, इस पर सवाल है। और इसी के साथ ये भी सवाल उठ रहे हैं कि अगर नीतीश की बात नहीं मानी तो उनका अगला कदम क्या होगा।
इसके संकेत भी 29 जून को ही मिल जाएंगे। इस बार के लोकसभा चुनाव में JDU को चार सीटों पर हार का सामना भी करना पड़ा है, जबकि जो सीटें वो बचा पाई है उसमें भी जीत का अंतर काफी कम हो गया। इसे लेकर भी Delhi में चर्चा होने की संभावना है। JDU के अंदर से ही कहा जा रहा है कि bjp की तरफ से इस बार वैसा समर्थन नहीं मिला जिसकी गठबंधन को उम्मीद थी और इसी के चलते गठबंधन का वोट शेयर घटा है। ऐसे में bjp के साथ रिश्तों पर बात होगी, ये तय माना जा रहा है। वैसे इंडिया गठबंधन की तरफ से नीतीश को लेकर पहले ही नरमी दिखाने के संकेत दे दिए गए हैं। ऐसे में 29 जून को नीतीश पलटी मार सकते हैं। इसे लेकर bjp के अंदर बेचैनी दिखाई दे रही है।